Hey guys, welcome back to the video. और आज हम जिनका क्वेरी सॉल्व कर रहे हैं वो है नंदलाल पाल। उनका कहना है कि मेरी उम्र सैंतालीस साल की है, मेरे पास सत्तर हज़ार रुपये है, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना है तेरह साल के लिए, उसके बाद एस डब्ल्यू पी करना है, कौन सा म्यूचुअल फंड ठीक रहेगा, प्लीज़ रिप्लाई। तो दोस्तों सत्तर हज़ार रुपये है इनके पास एंड तेरह साल का टाइम है, तेरह साल का टाइम है तो इक्विटी में ये इन्वेस्ट कर सकते हैं और इक्विटी को की वॉलेटिलिटी को एब्जॉर्ब करने के लिए टाइमिंग है इनके पास। अगर तीन साल पाँच साल का टाइम होता तो नहीं भी कर सकते थे, फिर एकदम ही इंडेक्स फंड में ही इन्वेस्ट कर सकते थे, पर थोड़ा लंबा टाइम होने के कारण ये वॉलेटिलिटी को एब्जॉर्ब कर सकते हैं, तो बढ़िया है, ये कर सकते हैं इक्विटी में इन्वेस्ट। अब इनके लिए मैंने तीन फंड सेलेक्ट किए हैं यहाँ पे और मैं इनको कहूँगा कि सेवेंटी थाउजेंड है, पाँच हज़ार रुपये का और कहीं से जुगाड़ करें और पचहत्तर हज़ार करें और पच्चीस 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 करके तीनों में इन्वेस्ट करें। जो सबसे पहला फंड मैंने सेलेक्ट किया है यहाँ पे वो है क्वांट का एक्टिव फंड, जो कि एक मल्टी कैप फंड है। अगर इसका हम देखें सत्रह सौ करोड़ का फंड साइज लगभग पहुंच चुका है और ट्वेंटी परसेंट का, twenty point six percent, four percent का Annualised Return ये दे रही है पिछले लाइक दस, दो हज़ार तेरह से Annualised Return एवरेजली ट्वेंटी परसेंट प्लस का ये दे रही है। दूसरा फंड हमारे पास आ जाता है कैनरा रोबेको इमर्जिंग इक्विटी। तो ये फंड पिछले लाइक ये भी दो हज़ार तेरह से अगर इसका डाटा देखें तो ये भी Annualised दे रही है ट्वेंटी टू परसेंट का रिटर्न ऑल, ऑल टाइम है। मतलब पिछले नौ दस जितने साल का डाटा आप यहाँ पे चेक कर रहे हैं, average on an average annualise twenty two percent के ऊपर का रिटर्न ये दे दे रही है। मार्केट इतना डाउन अभी है उसके बाद ये दोनों इतना अच्छा परफॉर्म, मतलब इतना बढ़िया रिटर्न दिखा रही है। इसका फंड साइज देखें तो लगभग बारह हज़ार करोड़ पहुंच रहा है। इसके बाद बात करते हैं तीसरा फंड है एक्सिस Small Cap फंड। इसका अगर देखते हैं तो इसका डाटा आपको दो हज़ार अठारह से दिखता है और इसका जो फंड साइज है वो आठ हज़ार करोड़ के पास है और पच्चीस परसेंट प्लस का Annualised Return इतना मार्केट डाउन होने के बाद भी ये शो कर रही है ऑल टाइम में। तो देखो दोस्तों तीनों ही फंड ट्वेंटी प्लस परसेंट का रिटर्न दे रही है पिछले पाँच दस सालों से लगातार ऑन एन एवरेज Annualised. तो अगर ये ऐसा ही रिटर्न अगले तेरह साल तक भी देती है और twenty five, twenty five, twenty five तीनों फंड में अगर पहले इन्वेस्ट कैसे करना है ये बता देता हूँ, फिर मैं रिटर्न भी आपको बताऊंगा। तो आपको क्या करना है, पच्चीस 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 अलग अलग तीनों का कर लेना है। तीनों में ही आप लमसम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, बंद नहीं है किसी का भी। तो पच्चीस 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 कर लेंगे और पाँच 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 हज़ार करके पाँच महीनों में स्प्रेड करेंगे फंड्स के अंदर इन्वेस्टमेंट को। जैसे क्वांट एक्टिव फंड हो गया तो अभी ये महीना है जैसे, तो वहाँ पे पाँच हज़ार इन्वेस्ट कर दिया। फिर नेक्स्ट महीना मान मार्च में जैसे अभी अट्ठाईस तारीख को मान लो आपने कर दिया पाँच हज़ार रुपये इन्वेस्ट, फिर मार्च के अट्ठाईस को पाँच, फिर मार्च के बाद अप्रैल के अट्ठाईस को, ऐसे करके पाँच महीनों में पाँच पाँच हज़ार करके ट्वेंटी फाइव थाउजेंड कंप्लीट कर देना है फंड्स में, और ऐसे करके तीनों फंड में कंप्लीट कर देना है। तो अगर ऐसा ही रिटर्न मान लेते हैं, जैसे 25 22 नहीं मानते, 20% का भी रिटर्न ये देते रहती है अगले तेरह साल तक, तो आपका पैसा कितना हो जाता है। तो हम यहाँ पे लमसम ही हम कैलकुलेट करेंगे। सेवेंटी फाइव थाउजेंड अगर अगले तेरह साल तक इन्वेस्टेड रहता है फंड में और उस पर हमको ट्वेंटी परसेंट का Annualised Return मिल जाता है, तो हमारा पैसा हो जाता है आठ लाख रुपए। अभी के पचहत्तर हज़ार रुपये लगाए हुए अगले तेरह साल में अगर बीस परसेंट का हर साल ऐसे ही Annualised Return मिल जाता है तो हो जाएगा आपका पैसा आठ लाख रुपया टोटल, जिसमें पचहत्तर हज़ार आपका इन्वेस्टेड होगा और सात लाख सत्ताईस हज़ार आपका रिटर्न इस पर मिलेगा। अब चलो वर्स्ट केस सिनेरियो मान लेते हैं कि अगर पंद्रह परसेंट का ही Annualised Return, पंद्रह परसेंट तो नहीं मिलेगा, कुछ भी हो जाएगा तो ये अट्ठारह परसेंट से नीचे आने वाला नहीं है, बीस परसेंट के पास ही मिलेगा। तीनों का कंप्लीट पोर्टफोलियो को का रिटर्न तीनों का जो होगा वो बीस परसेंट के पास ही आपको मिलेगा। बट मान लेते हैं कि अगर पंद्रह परसेंट ही मिलता है, अगर पंद्रह परसेंट मिलता है तो ये पचहत्तर हज़ार रुपये आपके बन जाएंगे, चार लाख इकसठ हज़ार रुपये, साढ़े चार लाख के ऊपर का बन जाएगा तेरह साल में, और तीन लाख छियासी हज़ार रुपया रिटर्न होगा और सेवेंटी फाइव थाउजेंड आपका इन्वेस्टेड अमाउंट होगा। बट इतना रिटर्न ये नहीं देगा, मिनिमम ये एटीन परसेंट का रिटर्न तो देना ही, एटीन से ऊपर ही आएगा। अभी देख लो मार्केट डाउन, अगर मार्केट पीक पे होती तो ये और ज़्यादा आपको रिटर्न शो करते, एक्सिस सत्ताईस के ऊपर शो करता, कैनरा रोबेको बाईस तेईस चौबीस के ऊपर शो करता, क्वांट का मल्टी कैप भी बाईस के ऊपर शो करता। अभी वो मार्केट डाउन है इसलिए वो कम रिटर्न शो कर रहा है। तो यही सीन है कि अगर आपका, अगर इसको एटीन परसेंट से हम कैलकुलेट करते हैं यहाँ पे, तो आपका साढ़े छः लाख के पास पास अमाउंट बनता है। तो साढ़े छः से सात लाख रुपए मान के चलते हैं, वर्स्ट केस अठारह परसेंट का रिटर्न आपको एनुअलाइज मिलता है, तो भी आपको साढ़े छः लाख से सात लाख रुपए तक तेरह साल बाद जमा हो जाएंगे, बस आज के सत्तर पचहत्तर हज़ार रुपये लगाए हुए। उसके बाद क्योंकि सिर्फ सात लाख ही जमा हुए हैं, आपको उसका एस डब्ल्यू पी भी करना होगा अगर, तो आप एक परसेंट बस विड्रॉ करिएगा तीनों फंड में से एक एक परसेंट। अगर तीन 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 या ढाई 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 दोनों में, तीनों में, तो ढाई ढाई का हुआ ढाई हज़ार रुपये, तो ढाई हज़ार ढाई हज़ार ढाई हज़ार रुपये ऐसे करके आप इन्वेस्ट करिएगा। लेकिन एक परसेंट से ज़्यादा अगर एस डब्ल्यू पी करिएगा तो आपका पैसा जल्दी ख़त्म हो जाएगा। तो या तो और ज़्यादा पैसे जमा करिए इस फंड में ताकि और ज़्यादा आपको रिटर्न मिले और ज़्यादा कॉर्पस तैयार हो, या फिर एक परसेंट ही पैसा निकालिएगा ताकि लंबे टाइम तक आप विड्रॉ कर सकें। तो ये मेरा ओपिनियन था। ये तीन फंड आप ऐड कर सकते हैं, quant active fund, Canara Robeco emerging equity fund and Axis small cap fund. तीनों ही बेहतरीन फंड्स हैं अपने अपने कैटेगरी के। और जो मेरे व्यूअर दूसरे ये देख रहे हैं वीडियो, उनको भी अगर ऐसा कोई इन्वेस्टमेंट करना है अगले दस पंद्रह बीस सालों के लिए, तो ये तीनों फंड बेहतरीन फंड्स है। इसके अंदर में इन्वेस्टमेंट करके आप हाई रिटर्न जनरेट कर सकते हैं।